Hello students, welcome to Swami Vivekanand Institute. So in this video we will discuss types of hemlines. इससे पहले हमने यहाँ पर नेक लाइंस के बारे में पढ़ा था, ठीक है, नेक लाइंस के बारे में डिस्कस किया है और भी बहुत सारी चीजें हमने पढ़ी थी। अगर नेक लाइंस की बात करूं तो हमने ये सारे टाइप्स ऑफ नेक्स पढ़े थे। अब इस वाली वीडियो में आई होप आपको सारी नेक लाइंस समझ में आ गई होगी किस तरीके से हम यहाँ पर नेक मैन्युफैक्चरिंग करते हैं। अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं Hemlines के बारे में। अगर मैं Hemlines की बात करूं तो Hemlines में क्या आएगी, जैसे आपके स्कर्ट्स हो गए, मिनी स्कर्ट है, लॉन्ग स्कर्ट है, है ना, ये सारे किस में आती है, ये आती है सारी Hemlines के अंदर। तो हेमलाइन क्या है, अगर मैं एक हेमलाइन की बात करती हूँ तो हम हेमलाइन को कैसे डिफाइन करेंगे? What is basically a hemline? Hemline का मतलब क्या होता है, a line formed by a lower edge of a garment. Lower edge, जो आपको नीचे वाला एज दिख रहा है, इसमें जो ये लाइंस बन रही हैं या जो प्लीट्स बन रही हैं, इनको हम बोलते हैं Hemlines. तो अगर गाइस हम Hemlines की बात करें तो what is basically a hemline, तो जो लोअर एज होगा उसको हम क्या बोलते हैं, हेमलाइन बोलते हैं। जो लोअर एज है <coughs> किसी भी गारमेंट का, that is basically a hemline, ठीक है। तो Hemlines के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जाम में बहुत बारी क्वेश्चन जो है वो पूछा जाता है कि Hemlines क्या है, ठीक है, Hemlines क्या है, कितने टाइप की यहाँ पे Hemlines जो है वो आती है, उसके बारे में यहाँ पर क्वेश्चन बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। तो यहाँ पर अगर मैं Hemlines की बात करूं, अगेन हेमलाइन है क्या, जो यहाँ पर लोअर पार्ट होता है एज की साइड से, उसको हम क्या बोलते हैं, हेमलाइन बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं <coughs> माइक्रो मिनी स्कर्ट का, ठीक है। तो Hemlines के जैसे स्कर्ट है, ड्रेसेस है, कोट है, जिसको हम फ्लोर से मेजर करते हैं, that is basically a hemline. सबसे पहला आता है माइक्रो मिनी। माइक्रो मिनी का मतलब जो बहुत शॉर्ट लेंथ की स्कर्ट होती है, that is a micro mini hemline. तो हेमलाइन क्या हो गया, जो लोअर एज है, ठीक है, किसी भी ड्रेस का, that is a hemline. Micro mini जिसमें ऐसे स्कर्ट जिसकी लेंथ बहुत ज्यादा शॉर्ट होती है, उसको हम बोलते हैं micro mini hemline. Midi skirt length, midi skirt आपने देखा होगा ना, जो कि आपके यहाँ तक आती है, तो ऐसी skirt that falls between the knee and mid calf, जो नी और मिड काफ तक आती है स्कर्ट, ऐसी को हम क्या बोलते हैं, मिड मिडी स्कर्ट लेंथ, ठीक है। तो ये कौन सी हेमलाइन है, माइक्रो मिनी हेमलाइन, एंड ये कौन सी है, मिडी स्कर्ट। Hemlines का बेसिकली जो एज होता है उस पे आप किस तरीके का डिजाइन बनाते हो, that is basically a hemline, ठीक है। तो यहाँ पर स्कर्ट्स का भी डिपेंड करता है, मिनी है या फिर मिडी स्कर्ट है।
नेक्स्ट आती है guys T length. T length का मतलब क्या होता है? ऐसी स्कर्ट्स जिनकी लेंथ कितनी होती है, that fall on the mid calf, ठीक है, जो मिड काफ से कहाँ तक होती है, about six to seven inches from the floor. Floor से सिक्स टू सेवन इंचेस तक जो आती है that is a T length. इसमें हम क्या दिखते हैं, ये एक इल्यूजन है। अगर आप इस तरीके की स्कर्ट्स पहनते हो तो इससे हाइट कैसे दिखती है, लंबी दिखती है, पतले दिखते हैं, थिन दिखते हैं, ठीक है, थिनर लुक आता है, लंबे दिखते हैं, ठीक है। And if the hemline comes about two inches above the above your ankle, ankle से ये कितना रहता है, टू टू थ्री इंचेस ऊपर रहती है। तो इस तरीके की स्कर्ट को हम क्या बोलते हैं, टी लेंथ स्कर्ट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो है that is a ballerina skirt length. Ballerina skirt length कब कहाँ पर आती है, जस्ट फ्लोर से हल्की सी जो ऊपर होती है, जैसे जमीन है उस फ्लोर से हल्का सा ऊपर कौन सा होता है, बैलरीना स्कर्ट लेंथ होती है, ठीक है, just above the floor but reveals the ankle beneath, ठीक है, एंकल के पास में एकदम जो लाई करते हैं that is a ballerina skirt length, ठीक है। The hem can be right on the ankle bone or just a few inches above, giving a glimpse of the ankle bone. इसमें बोन एकदम एंकल बोन जो है वो दिखती है, तो इस टाइप के हम स्कर्ट को क्या बोलते हैं, बैलरीना स्कर्ट लेंथ बोलते हैं। नेक्स्ट है फ्लोर स्कर्ट लेंथ, जो कि एकदम जमीन पे है ना घिसटती है, that is a floor skirt length, जिसमें कब आती है, ये ग्राउंड से एक इंच ऊपर जो होती है, ठीक है, that is a floor skirt length. एक ड्रेसेस स्टाइल नॉर्मली आपने देखा होगा ये इवनिंग और फॉर्मल वियर के लिए ये पहनी जाती है, तो इसको हम क्या बोलते हैं, फ्लोर स्कर्ट लेंथ के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आता है handkerchief skirt length. Handkerchief skirt length से जब भी गाइज आपके पास क्वेश्चन आए तो हैंडकरचीफ कौन सी होती है, एकदम एसिमेट्रिकल स्कर्ट होती है। आपने देखा होगा मिड काफ से ये हाई पॉइंट पे रहती है और बाहर अगर आप इसको सामने से देखोगे तो इसकी लेंथ क्या रहती है, लंबी रहती है, लेकिन अगर आप बैक से देखोगे तो इसका जो <clears throat> लेंथ है वो कैसी रहती है, ऊपर की तरफ रहती है, हाई पॉइंट पे रहती है, ठीक है। तो इस तरीके के, इस तरीके की स्कर्ट को क्या बोलते हैं यहाँ पर, इसको बोला जाता है हैंडकरचीफ स्कर्ट लेंथ। मींस यहाँ पे एक एसिमेट्रिकल लेंथ है जो कि हाई पॉइंट होती है at the mid calf and low point कहाँ से होती है, एंकल से एकदम लो पॉइंट पे होती है। This type of skirt is known as handkerchief skirt length. Now coming to the high low skirt length, ठीक है, हाई लो स्कर्ट लेंथ क्या होती है, यहाँ पर आपने देखा होगा कैसे जा रही है, यहाँ पर हाई देखो यहाँ से लो है, लो से कैसा जा रहा है, हाई से, लेकिन अगर मैं यहाँ से देखूं तो हाई से कैसी जा रही है ये लेंथ, शॉर्ट में जा रही है। तो इस तरीके की लेंथ को क्या बोला जाता है, हाई लो स्कर्ट लेंथ बोला जाता है। ये भी एक एसिमेट्रिकल स्कर्ट है, ठीक है, और जिसमें आपका ये भी है, ये भी सिमेट्री नहीं है, इसमें भी कोई सिमेट्री थोड़ी ना है। सिमेट्री किसमें आती है, जो बिल्कुल इक्वल होता है, ठीक है, ये हो जाएगी सिमेट्री की। और एसिमेट्रिकल कौन सी होती है, जो मतलब सिमेट्री में नहीं होती है। जैसे ये सिमेट्रिकल है जो कि हाई से लो जा रही है, या फिर बैक से लो जाती है, या फिर पीछे से कैसी जाती है हाई। तो जिसमें सिमेट्रिकल नहीं है, मीन्स आड़ी टेढ़ी ऊपर नीचे जो बना रखी है, that is a asymmetrical. If I talk about symmetrical, तो सिमेट्रिकल में कैसा आएगा, जो स्ट्रेट होता है, ठीक है, ऐसे तरह की जो स्कर्ट या फिर जो आपके टॉप वगैरह बन रहे हैं, दिस इज अ सिमेट्री, ठीक है। एसिमेट्रिकल में क्या होता है, यहाँ पर एसिमेट्रिकल होता है जहाँ पर फ्रंट जो पोर्शन होता है वो शॉर्ट होता है दैट द बैक। आपने देखा होगा इस तरह की स्कर्ट को, पीछे वाला जो बैक एरिया होता है वो शॉर्ट होता है, फ्रंट सॉरी फ्रंट वाला शॉर्ट होता है, बैक वाला कैसा होता है, बड़ा होता है, ठीक है। That, uh, shorter than the back, the back the front hemline which falls somewhere between the knee and the mid cuff and the back will be the longer. जिसमें बैक क्या होती है, लंबी होती है, पीछे से क्या होता है, इस ये डिजाइन में कैसा होता है, लंबा होता है, मीन्स जो स्कर्ट की लेंथ होती है वो कैसी होती है, लॉन्ग होती है। तो इस तरीके की स्कर्ट को क्या बोला जाता है, high low skirt length. Next हम बात करते हैं Cuffs की, ठीक है। ये तो था हमारा हेमलाइन के बारे में। अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं Cuffs किसको बोलते हैं। यहाँ पर कफ बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इससे भी एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस जो है गाइस आपको देखने को मिलेंगे कि Cuffs क्या है, ठीक है, किस तरीके से हम इसको डिफाइन करते हैं और किस किस तरीके के यहाँ पे Cuffs जो है आपको देखने को मिलता है। तो अगर मैं टाइप्स ऑफ Cuffs की बात करूँ गाइस, तो सबसे पहला इसमें आता है वन बटन बैरल कफ, ठीक है। वन बटन बैरल कफ कौन सा होता है यहाँ पर, our standard dresses this cuff, जो कि आपका स्टैंडर्ड होता है, ठीक है। ये कफ बना हुआ है, this is basically a cuff. तो यहाँ पर जो नॉर्मल कफ है, जो स्टैंडर्ड कफ होता है, ठीक है, ये आपको स्टैंडर्ड दिख रहा है, ये कौन सा है, वन बटन, ठीक है, जिसमें सिर्फ एक ही बटन है यहाँ पर, तो इसको बोलते हैं वन बटन बैरल कफ, ठीक है। इजिली यहाँ पर क्या है, नॉर्मल स्टैंडर्ड है, क्लासिक लुक देता है। इसमें क्या होता है, क्रिस्पी अपीयरेंस होता है, बहुत टफ यहाँ पर लगता है अगर आप इसको टच करते हो। कितना इंच मेजर होता है ये, 2.375 इंचेस। नेक्स्ट यहाँ पे आता है long one button barrel cuff, ठीक है। लॉन्ग वन बटन मतलब एक लंबा सा यहाँ पर एक, एक ही बटन यहाँ पर मिलता है, ठीक है। जो स्टैंडर्ड वाला था, जैसे आपने ये वाला वन बटन देखा था, इसमें बहुत स्टैंडर्ड साइज होता है बटन का, लेकिन इसमें थोड़ा सा लंबा जो है वो बटन होता है। इसको <clears throat> इसमें क्या है, इसमें भी हम क्रिस्प, अ, क्रिस्पी लुक देते हैं। जैसे आप टच करते हो ना इन Cuffs को तो बहुत टफ होता है। अगर आपने ऐसी शर्ट देखी होगी जो नई शर्ट्स होती हैं, है ना, जैसे आप शर्ट्स को परचेज करते हो कभी देखना, जब इसमें जो Cuffs होते हैं आप उनको टच करके देखते हो तो बहुत ज्यादा कैसा दिखता है, बहुत टफ दिखता है, बहुत हार्ड सा दिखता है, ठीक है। तो उसको हम बोलते हैं long one button barrel cuff, जो कि ये तो होता है कितने इंच में, 2.375 इंचेस, और ये कितना होता है, 2.875 इंचेस।
नेक्स्ट हम बात करते हैं one button mitred cuff. One button mitred cuff कैसा है? देखो इसमें एक डिफरेंस और देखना, long one button barrel cuff में इस तरीके के डिजाइन बनाए जाते हैं, लेकिन जो हमारा स्टैंडर्ड है उसमें ये सारी चीजें ऐसे कवर की जाती है, ठीक है। स्टैंडर्ड में कैसा था? ऐसे वाला सर्कल वाला, ठीक है। इसमें कैसा जाता है? बैरल में इस फॉर्म में जला जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर जाता है वन बटन मीटर्ड कफ। ये जो आपको ऐसे दिख रहा है साइज शेप में, ठीक है, जहां पे ऐसे ट्रायंगल फॉर्मेशन हो रहा है, this is one button mitred cuff, ठीक है। एक ड्रेसी कफ, एक एलिगेंट इसमें लुक आता है, ठीक है, और स्मॉलर साइज होता है of a one button cuff. यहाँ पर जो बटन है उसका भी स्मॉल साइज रहता है और इसमें भी ये स्मॉल साइज में रहता है, जबकि यहाँ पर आप देख रहे हो थोड़ा एरिया इसका ज्यादा है, लेकिन स्टैंडर्ड में एकदम स्टैंडर्ड साइज यहाँ पर रहता है। ये सर्कल है, ये एक स्टैंडर्ड साइज है, ठीक है। इसमें बटन का भी स्टैंडर्ड साइज है, इसमें बटन जो है लंबा भी होता है, और ये वाला जो एरिया है this area is larger than a standard one, ठीक है। देन यहाँ पर one metered metered metre button, one button mitred cuff है, ये भी एक क्रिस्प अपीयरेंस देता है, जो कि कितना इंच होता है, 2.625 यहाँ पर लॉन्ग रहता है। नेक्स्ट आता है टू बटन राउंडेड कफ। आपने देखा होगा ये राउंडेड कफ है, ठीक है, ये राउंडेड है, दो बटन्स लगे हुए होते हैं कफ में, ये भी देखा होगा, ठीक है। जबकि इसमें वन बटन मीटर्ड कफ है, मीटर्ड का मतलब ऐसे, ये देखो मैं आप इरेज कर देती हूँ यहाँ पर, ठीक है। वन बटन का मतलब यहाँ पर ये वाला देख रहे हैं, वन बटन का मतलब एक बटन है, ठीक है। मीटर्ड का मतलब ये वाला डिजाइन बनाया हुआ है, ठीक है, ग्राउंड में triangle, that is a one button beat mitred cuff. Barrel cuff कौन सा होता है, एक बार फिर से देख लीजिए। बैरल कफ में यहाँ पर वन बटन के साथ साथ क्या होता है, ये लुक आता है, ठीक है। ये जो लुक आता है that is a barrel cuff. और स्टैंडर्ड कौन सा होता है, बहुत सर्कल वाला, ठीक है। बैरल कफ स्टैंडर्ड वाला सर्कल वाला, ये भी एक बैरल है, लेकिन इसमें सिर्फ थोड़ा सा ये जो लाइन होती है थोड़ी सी हल्की चल, ऊपर चली जाती है। मीटर्ड कफ में ऐसे ट्रायंगल बनता है स्टैंडर्ड के साथ। टू बटन में टू बटन होते हैं एंड राउंडेड कफ, राउंड है टू बटन के साथ है। इस तरीके की कफ को क्या बोलते हैं, टू बटन राउंडेड कफ के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इसमें यहाँ पर टू बटन है और साथ में क्या है, यहाँ पर एक फॉर्मल लुक ये देता है, टू बटन इसमें बनते हैं, एक राउंडेड यहाँ पे कफ होता है, ऑल्सो क्रिस्प अपीयरेंस ये देता है। और कितना होता है इंचेस में, 2.875 लॉन्ग। नेक्स्ट आता है twin two button mitred cuff. यहाँ पे टू बटन है और मीटर्ड कफ हमने कैसा पढ़ा था, जो ऐसे ट्रायंगल लुक देता है, है ना, सर्कल के साथ जो ट्रायंगल लुक देता है वो हमने पढ़ा एक वन बटन में। अब ये कौन सा है, two button mitre cuff. The two button mitred cuff is a popular dress shirt cuff that is dresser and more elegant than a standard barrel cuff. ये बहुत अच्छा लुक देता है, ठीक है, बहुत एलिगेंट दिखता है, बहुत अच्छा पॉपुलर है ये वाला कफ। इसमें टू बटन्स है, ठीक है, टू बटन्स है और कफ कैसा है, ये मीटर्ड लुक यहाँ पर कफ है। तो टू बटन्स को ऐसे प्लेस किया जाता है जो कि एक अच्छा, जैसे हम वॉच पहनते हैं ना, तो वॉच इसमें प्रॉपर जो है वो विजिबल होती है। तो दो बटन है और यहाँ पर कौन सा है, मीटर्ड कफ है, तो इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, टू बटन मीटर्ड कफ, ठीक है। This cuff is fused to keep a crisp dressy appearance and measure 2.875 inches long, ठीक है। इसका आपको मेजरमेंट भी दिया हुआ है। नेक्स्ट पे चलते हैं फ्रेंच कफ। अभी फ्रेंच कफ क्या होता है, फ्रेंच कफ क्या होता है यहाँ पर, our standard French cuff is the go to choice for text, uh, tuxedo shirts. आपने टक्सीडो शर्ट्स देखी होगी ऐसी वाली, जिसमें यहाँ पर क्या होता है, एक कंप्लीटली स्क्वायर कफ शेप आता है। ये आपको कंप्लीटली स्क्वायर दिख रहा है ना, this is a complete square. तो यहाँ पे कंप्लीट स्क्वायर कफ शेप दिखता है and require cufflinks to be worn, ठीक है। यहाँ पर एक बटन साइड में अटैच होता है और ये कफ कैसा लुक देता है, एक स्क्वायर शेप का लुक देता है, ठीक है। बहुत क्रिस्प अपीयरेंस आता है, ड्रेसी अपीयरेंस। और कितना होता है इसका, 2.875 इंचेस लॉन्ग जब हम इसको पीछे की तरफ ऐसे फोल्ड करते हैं, ठीक है। तो this type of cuff is known as French cuff. Next में हम चलते हैं राउंडेड फ्रेंच कफ। देखो यहाँ पर तो क्या था, ये स्क्वायर था, यहाँ से क्या आ रहा है आपको, स्क्वायर नजर आ रहा है। इसमें देखो कैसे राउंड नजर आ रहा है, है ना। तो this type of cuff is known as rounded French cuff, ठीक है। जैसे राउंड बन रहा है ना, this is a rounded French cuff. तो यहाँ पे राउंडेड फ्रेंच कफ क्या है, the rounded French cuff is just like the standard French cuff except it has a rounded corner in the back edge nearest the wrist. Wrist के पास आप देख रहे हो ये कैसा है, ऐसे राउंड एज आ रहा है, लेकिन यहाँ पर कैसा है, एकदम स्क्वायर आ रहा है, ठीक है। फ्रेंच कफ कैसा दिख रहा है, एकदम स्क्वायर शेप का दिख रहा है, बट यहाँ पर जो राउंडेड फ्रेंच कफ है वो कैसा दिख रहा है, एकदम राउंड शेप का यहाँ पर दिख रहा है। नो लेस फॉर्मल है, merely a slightly different style, एक डिफरेंट स्टाइल इसमें नजर आता है। फ्रेंच कफ को कफ लाइंस चाहिए होती हैं, ठीक है। इसमें अगेन ये एक बहुत क्रिस्प, एक ड्रेसी अपीयरेंस देता है और कितना होता है इसका, 2.875 इंचेस लॉन्ग जब हम इसको फोल्ड बैक करते हैं। नेक्स्ट है convertible square cuff. Convertible square cuff कौन सा होता है, ये देखो आपको कन्वर्टिबल इसमें देखा है, इसमें या बटन भी हो सकता है, ठीक है, एक बैरल कफ की तरह बटन हो सकता है और इसमें कफलिंग्स भी हो सकती हैं। तो ये कफ भी एक क्रिस्प अपीयरेंस देता है ड्रेसी मटेरियल में और कितना इंचेस होता है, 2.5 इंचेस लॉन्ग। तो this, uh, type of cuff is known as convertible square cuff. Next है सॉफ्ट वन बटन कफ, ठीक है। सॉफ्ट वन बटन कफ कौन सा होता है, दिस टाइप। अभी हमने बहुत सारे कफ्स के बारे में डिस्कस किया है, तो ये भी कौन सा होता है जिसमें एक बटन यहाँ अटैच होता है और एक बटन कहाँ अटैच होता है, बिहाइंड द कफ, ठीक है। तो यहाँ पर इसको हम बोलते हैं soft one button cuff. Same shape आती है जैसे हमारी वन बटन बैरल की है। अभी हम मैंने आपको बताया था ना वन बटन बैरल कौन सा होता है जिसमें ऐसा शेप बनता है, ठीक है। तो ये भी एकदम सिर्फ सॉफ्ट वन बटन, एकदम सॉफ्ट वन बटन बैरल जैसा ही दिखता है, लेकिन इसमें क्या होता है, स्टिफ फ्यूजिंग ज्यादा नहीं होती है, ठीक है। बाकी जो हमने बैरल कफ पढ़ा था ये कैसे होते हैं, बहुत ज्यादा स्टिफ होते हैं। इस स्टिफनेस की वजह से क्या आता है, एक क्रिस्प अपीयरेंस ड्रेसी मटेरियल में आता है। लेकिन in the case of soft one button cuff इसमें स्टिफनेस नहीं होती है, इसलिए जो कपड़ा आता है वो कैसा होता है, बहुत ज्यादा सॉफ्ट होता है एंड कंफर्टेबल होता है, ठीक है। फ्यूजिंग नहीं है इसलिए यहाँ पर एक पर्सनालिटी अपीयर्स करता है। ये भी एक क्या है, इल्यूजन है, ठीक है। जैसे हमने ड्रेसेस के इल्यूजन्स पढ़े थे, सिमिलरली यहाँ पे भी ये वाले Cuffs अगर आप यूज करते हो तो it reflects a personality and a bit of puckering. Puckering का मतलब क्या होता है यहाँ पर, जब कपड़ा ऐसे एक साइड पे इकट्ठा हो जाता है, this type of, uh, effect is known as puckering effect. तो इसमें कैसा इफेक्ट दिखता है, एकदम पकरिंग इफेक्ट यहाँ पर दिखता है, ठीक है। तो यहाँ पर सॉफ्ट वन बटन में कौन सा है जहाँ पे पकरिंग इफेक्ट आपको दिखता है, और इंचेस कितना होता है यहाँ पर 2.375 इंचेस लॉन्ग। अब यहाँ पर हम facings की बात करते हैं। facings क्या होते हैं, ठीक है। तीन तरीके की facings होती है, shaped facing, extended facing and bias facing. अब ये facings होती क्या है, ठीक है। अगर मैं facings की बात करूं तो ये facings है क्या। सबसे पहले हम शेप्ड, एक्सटेंडेड और बायस की पढ़ते हैं। facings का मतलब क्या होता है, facings होती है जो कि यहाँ पर a really neat facing finishes of the raw edges around the neckline, arm hole and waist band. जो वेस्ट बैंड से, आर्म होल से या नेकलाइन से एक फिनिश लुक देती है, ठीक है। तो फेसिंग से क्या होता है, कोई भी कपड़े का नीटनेस आती है, स्टाइल एंड फिनिश आता है गारमेंट में। फेसिंग क्या करती है, फिनिशिंग लुक देती है, ठीक है, और एक प्रोफेशनल लुक यहाँ पर देती है around the neckline and the arm hole. Facings क्या है, जो डेकोरेटिव के, डेकोरेटिव पर्पसेस के लिए लगाई जाती है, ठीक है। अभी इस तरीके की मैं आपको facings पढ़ाऊंगी। सबसे पहले यहाँ पर बेसिक प्रिंसिपल क्या होते हैं फेसिंग के, एक कट पीस होता है फैब्रिक में जो कि एज बनाया, जैसे आप जब भी गारमेंट डिजाइन करते हो तो सबसे पहले यहाँ पे facings वगैरह बनाते हो फॉर अ डेकोरेटिव पर्पसेस, है ना। तो यहाँ पर <clears throat> एक कट पीस होता है फैब्रिक का, ठीक है, जो कि किसके लिए बनाया जाता है, एजेस पे रखा जाता है फॉर द नीटनेस, ठीक है। इसमें आपके पास डिफरेंट पैटर्न पीस भी हो सकते हैं। अब हम बात करते हैं सबसे पहले शेप्ड फे-, शेप्ड फेसिंग की। ये आपको शेप्ड फेसिंग दिख रहा है। शेप्ड फेसिंग, अ, फेसिंग क्या है, shaped facing is cut in the same shape as the part of garment is going to be knitted. अगर आपको यहाँ पर, अगर मान लो ये नेक एरिया है, ठीक है, नेक एरिया है, तो आप कैसे facings बनाओगे, इसको सेम शेप में कट करोगे नेक के एरिया जैसे, ताकि यहाँ पर एज से क्या आ जाए, नीटनेस आ जाए, है ना, प्रॉपर क्लीन क्या बने यहाँ पर, कटिंग आपकी प्रॉपर आए। तो शेप्ड फेसिंग कौन सी है, जिसमें हम क्या करते हैं, सेम शेप को कट करते हैं गारमेंट्स के हिसाब से, that is a shaped facing, ठीक है। जैसे हम यहाँ पे राउंड और वी नेक बनाते हैं, जैसे हम राउंड या फिर वी नेक बनाते हैं ना, तो जैसे मान लो वी नेक बना रहे हो तो शेपिंग कैसी आएगी इसकी, और एज से एकदम नीट आए, है ना, और कैसी कटिंग होगी, वी शेप की। तो जिसमें हम राउंड या वी नेक यूज करते हैं उसमें हम शेप्ड फेसिंग का यूज करते हैं, ठीक है। एक पैटर्न पीस होता है, पैटर्न बनाया, जैसे आपको पैटर्न दिख रहा है, है ना, ये वाला भी सेकंड पैटर्न है, ये वाला थर्ड पैटर्न है, ये वाला फोर्थ पैटर्न। तो एक पैटर्न बन के आ रहा है अराउंड द नेक, जो कि क्या करता है, एज को नीटनेस देने में एक नीट एंड क्लीन एज जो है वो यहाँ पर दिखता है। Shaped facing, it, it is usually made of the same material as the garment as it will show slightly on the very edge, ठीक है। इसमें सेम ग्रेन होता है, तो इसमें ग्रेन मतलब क्या होता है, जो आपका एज वाला पार्ट होता है, दैट इज अ ग्रेन, ठीक है। तो आपको ये फेसिंग का भी याद रखना है। नेक्स्ट आता है bias type facing. Bias type facing, अभी मैंने आपको तीन तरीके की फेसिंग बताई थी ना। सबसे पहले तो हमने कौन सी पढ़ी है, शेप्ड, अब एक्सटेंडेड और बायस। तो यहाँ पर हमने शेप्ड पढ़ लिया। अब हम यहाँ पे पढ़ते हैं bias tape facing. Bias tape facing कौन सी होती है, जो कि सेल्फ मेड होती है। जैसे क्या हुआ, आपने एक वी नेक बनाया, वी नेक के बाद जो आपने स्ट्राइप लगा रखी है, किस लिए लगा रखी है, ताकि हम एज से इसका लुक अच्छा आए। फेसिंग्स क्यों लगाते हैं हम, just to for the decorative purposes, एक नीटनेस के लिए, ठीक है। अब इसमें आपको कोई नीटनेस दिख रही है, है ना, ये वैसे ऑपोजिट क्लोथ किया हुआ है, इसी का ऑपोजिट है। तो यहाँ पर जो हम साइड में अटैच करते हैं that is a bias tape facing. इसी तरीके से इसमें क्या हो गई, शेप्ड फेसिंग, जो कि वी नेक और राउंड नेक के बनाने में काम आती है। नेक्स्ट है बायस टेप फेसिंग। अब देखो, अगर आपने टेप लगा दी यहाँ पर ऐसी, नॉट अ टेप, ये जो स्ट्राइप्स लगा रखी है वी नेक में, ये क्या है, बायस टाइप फेसिंग है, है ना, क्योंकि ये क्या कर रही है, एक एज को अच्छा लुक दे रही है, इसी का उल्टा पलट कर ऐसे दिखाया हुआ है, ठीक है। तो बायस टेप फेसिंग क्या होगी, can be store bought bought और द सेल्फ मेड। ये दो तरीके से आती है, एक सिंगल फोल्ड आती है, एक double folded. This is a double folded, this is a single, uh, folded bias tape, just to enhance the look of the, uh, corner, ठीक है। जो एज है उस पर एक नीटनेस आ जाए, एस्थेटिक लुक आ जाए, just for the decorative purposes, ठीक है। इसमें बहुत सारे कलर्स भी आते हैं, अलग-अलग विड्थ्स की होती है। ऑल इन वन फेसिंग आती है, ठीक है, आपने देखा होगा, आपने जैसे मान लो ये ब्लाउज है, ठीक है, ये जो ग्रीन कलर ले रखा है, this is a complete blouse, इस पे आप ऐसे जो ये डेकोरेटिव डिजाइन बना रहे हो, दिस इज अ फेसिंग, ठीक है। तो ऑल इन वन फेसिंग क्या है, जैसे आप ब्लाउजेस में लगाते हो, ठीक है, जिसमें स्लीव्स नहीं होती, स्लीवलेस जो ब्लाउज बनते हैं उसमें हम generally all in one facings का यूज करते हैं, just to check, just to make the neat in the neck and the arm hole using one facing for the both areas. तो इस तरीके की फेसिंग्स को बोलते हैं all in one. Extended facing का मतलब क्या होता है, जिसमें हम एक्सटेंड करते हैं एरिया को, ठीक है।
It is cut with an addition at the size of a neaten a center front और द बैक ओपनिंग. यहाँ पर हम क्या करते हैं, एक्सटेंडेड फेसिंग का यूज करते हैं, जिसमें हम facings को एक्सटेंड करते हैं, ठीक है। एक्सटेंड क्यों कर रहे हैं, सिर्फ एज को यहाँ पर नीट, नीट एंड क्लीन करने के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर it is use to neaten the front और the back of the garment when buttons और सम फास्टनिंग इज रिक्वायर्ड। जहां पर फास्टनिंग की जरूरत है यहाँ पर हम एक्सटेंडेड फेसिंग का यूज करते हैं। तो ये facings है। एक है आउटसाइड फेसिंग, ठीक है, ये क्या है, आउटसाइड फेसिंग है, ये क्या है, आउटसाइड फेसिंग है, ठीक है। तो ये जो आउटसाइड फेसिंग होती है, this is also outside facing. तो यहाँ पर आउटसाइड facings जो हम लगाते हैं ये विजिबल होती है on the right side of the garment, ठीक है। जो राइट साइड होता है गारमेंट का उस पर विजिबल होती है। जैसे ये वी नेक लगाया, ये वाली फेसिंग लगा दी बैक की तरफ से, ठीक है, ये वाला फेसिंग लगा दिया, ये सारे क्या है, डेकोरेटिव फिनिशेज है जो कि एज से लगाए जाते हैं, नेकलाइन या फिर आर्म होल पे भी इनको लगा सकते हैं, ठीक है। नैरो शेप्ड का हो सकता है और बायस फेस कट भी हो सकता है। अब आता है हेम फेसिंग। हेम फेसिंग का मतलब जो आप नीचे की तरफ से जो डिजाइन लगाते हो, दिस, ये वाला, ठीक है, ये क्या है यहाँ पर, ये वाला हेम फेसिंग है, जो कि they are used to separate the pieces of the pattern fabric और bias trim used to finish off the hem. Hem facing, इसमें आप बायस टेप भी लगा सकते हो, सर्कुलर हेम भी लगा सकते हो, जिसमें स्कर्ट या फिर आपके टी शर्ट्स में भी ये यूज की जाती है, जो कि किसके लिए यूज होती है, हेम को एक्सटेंड करने के लिए। हेम मतलब जो नीचे वाला पार्ट है उसको एक्सटेंड करने के लिए। आपने बहुत सारी टी शर्ट्स देखी होंगी जो कि ऐसे एज पे लगी होती है और उसके अंदर से एक कपड़ा नीचे की तरफ अटैच होता है, that is a hem facing, ठीक है, जिसमें हम क्या करते हैं, लेंथ को इंक्रीज कर सकते हैं। एक है प्लाकेट फेसिंग। प्लाकेट फेसिंग आपने ऐसे देखी होगी शर्ट्स वगैरह में, ठीक है। प्लाकेट फेसिंग क्या है, it is an opening used in trouser, skirt and to cuff to create a tighter fit of the garment. Garment को टाइट फिट करने के लिए हम प्लाकेट facings का यूज करते हैं, जैसे जिप्स, बटन्स, हुक्स और बटन होल्स, जो कि क्या करता है, प्लाकेट को क्लोज करके रखता है। दिस इज अ प्लाकेट, ठीक है। तो ये क्या बना रखा है, ये भी एक डेकोरेटिव पर्पसेस के लिए, जो कि क्या करता है, यहाँ पर बटन्स है, जिप्स है, हुक है, बटन होल्स है, इसको टाइट करने में हेल्प करता है। तो this type of facing is known as यहाँ पर, अ, प्लेकेट, ठीक है। अब हम बात करते हैं फुलनेस का। फुलनेस मतलब क्या होता है, सपोज एक ये टॉप है, ठीक है, तो इसमें जो ऐसे फुलावट सी आती है, ठीक है, जो आपने टॉप्स देखे होंगे बहुत ऐसे एकदम फुलनेस, जब मैंने आपको टॉप्स दिखाए थे डिफरेंट डिफरेंट, उसमें हमने जो ड्रेसेस पढ़ी थी, जो ड्रेसेस आप लोगों ने देखी थी, उसमें फुलनेस भी था, है ना, गैदर प्लीट्स वगैरह बनी हुई थी। तो फुलनेस का मतलब क्या होता है, किसी भी गारमेंट को शेप देना, ठीक है, किसी भी गारमेंट को, जैसे हमने डिफरेंट टाइप ऑफ स्लीव्स पढ़ी थी, है ना, पेटल, अ, स्लीव्स थी और आपका ऐसे फुलनेस जिसमें दिखाई हुई थी। तो फुलनेस क्या करते हैं, एक गारमेंट को शेप देने के लिए फुलनेस का यूज किया जाता है गारमेंट की फिटिंग में। बेसिकली डिजाइन, डलता है एक गारमेंट में that is a fullness. Fullness क्यों होती है? ताकि मूवमेंट इजी हो सके। आपने स्लीव्स देखी होंगी जो यहाँ से ऐसे लटकती हुई होती है, ताकि हम हैंड की मूवमेंट ऐसे कर सके। तो फुलनेस की वजह से क्या होता है, यहाँ पर एक ईज आती है, हम मूवमेंट इजीली यहाँ पर कर सकते हैं, एक कंफर्टनेस यहाँ पर आता है, ठीक है। बहुत सारे टाइप के आपके फुलनेस होते हैं जिसमें डार्ट, टक्स, प्लीट्स और गैदर्स आते हैं, ठीक है। तो फुलनेस में क्या है, डार्ट, टक्स, प्लीट्स और गैदर्स यहाँ पर आते हैं। तो नेक्स्ट क्लास से हम डार्ट डिस्कस करेंगे, एक एक फुलनेस के बारे में यहाँ पर डिस्कस करेंगे। So this is all about cuff, facing and hemlines. तो आई होप आपको ये क्लियर हो गया होगा। हेमलाइन, कफ और फेसिंग से एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं, तो आपको इनके टाइप सारे याद रखने हैं, ठीक है। ये सारे जो टॉपिक है वो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सो मिलते हैं स्टूडेंट्स आपसे नेक्स्ट वीडियो में। डार्ट्स पढ़ेंगे हम, टाइप कैसे होते हैं डार्ट्स के, मेथड्स क्या होते हैं डार्ट के, क्योंकि डार्ट जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है from the exam point of view. So मिलते हैं, अ, स्टूडेंट्स आपसे नेक्स्ट क्लास में। तब तक वीडियो को शेयर और लाइक जरूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आपको क्लासेस की टाइमली नोटिफिकेशन मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, डार्ट्स के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you so much, bye and take care everyone.